Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
Ontario में कोरोना वायरस के एक ही दिन में नौ सौ चौंतीस cases report. Long term care homes में 2000 से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं। सूबाई महकमा सेहत ने नए मुतवक्का अदाद शुमार जारी कर दिए। टोरंटो के मेयर शहर में जिम्स खोलने के लिए पुरअज़्म। कोरोना के बायस शहर को स्टेज टू के तहत पाबंदियों का सामना है। सख्त पाबंदियों को कम करने के हवाले से गौर किया जाएगा। अमरीका के ख़िलाफ़ चीनी टेक कंपनी की सी एफ ओ मेंग वानजो ने बड़ी कामयाबी हासिल कर ली। अदालत की जानिब से वकला को इस बहस की इजाज़त दी गई है कि अमरीका ने मेंग के केस में कनाडा को धोखा देने की कोशिश की। कनाडा में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है, जिसमें मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। आखिरी इत्तलाआत के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद दो लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ बयालीस हो गई। आज़ादी इज़हार राय के साथ मज़ाहिब का एहतराम भी ज़रूरी है। अक़वाम मुत्तहिदा के इत्तेहाद बराए तहज़ीब के नुमाइंदे का कहना है कि गुस्ताखाना खाकों के मामले पर बढ़ती हुई कशीदगी और बेचैनी पर गहरी तशवीश है। अमरीकी हुकूमत ने ट्रंप के इलाज के लिए इस्तेमाल होने वाली दवा के हुसूल के लिए अहम मुआहिदा कर लिया। अमरीकी हुकूमत ने कंपनी के साथ एक सौ नौ बिलियन डॉलर का मशरूत मुआहिदा किया, जिसके तहत कंपनी दवा की दस लाख खुराकें तैयार करेगी और फिर अवाम को ये मुफ्त फराहम की जाएंगी। आलमी सतह पर सिर्फ एक रोज़ में पाँच लाख अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जो कि वबा की इब्तिदा से अब तक का आलमी रिकॉर्ड है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद चार करोड़ तिरपन लाख साठ हज़ार पाँच सौ बयासी तक जा पहुँची, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें ग्यारह लाख छियासी हज़ार छः सौ नौ हो गईं। हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा की और अब ख़बरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर आला तरीन quality 75% food grade alcohol non sticky और नॉन ऑयली फार्मूला। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें www.greenish.com।
कनाडा में आपके पास डॉक्टर और लॉयर होना बहुत जरूरी है। हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा नाम जो है reliable, trustworthy and honest. Law firm of Shikha Sharda, nine zero five nine five six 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 nine nine पर family law, real estate, wills और किसी भी तरह के एफिडेविट या पैरा लीगल प्रॉब्लम्स के लिए law firm of Shikha Sharda, nine zero five nine five six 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 nine nine. पहली कंसल्टेशन बिल्कुल फ्री है। Call lawyer Shikha Sharda, nine zero five nine five six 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 nine nine.
ऑन्टेरियो हुकूमत की जानिब से जारी करदा नए मुतवक्का आदाद शुमार के मुताबिक सूबे में कोरोना वायरस का फैलाव कम हुआ है। हुकाम के मुताबिक 800 से 1200 केसेस सामने आ सकते हैं। महकमा सेहत की जानिब से इस बात का भी खदशा ज़ाहिर किया गया है कि इस बीमारी में अचानक बहुत तेज़ी से इजाफा हो सकता है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
Canadian सूबे ओंटारियो के महकमा सेहत के हुकाम की जानिब से सूबे में एक ही दिन में कोरोना वायरस के नौ सौ चौंतीस नए केसेस सामने आए हैं, जबकि लॉन्ग टर्म केयर होम्स में दो हज़ार से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं। सूबे की जानिब से जारी करदा नए मुतवक्के आदाद शुमार के मुताबिक सूबे में कोरोना वायरस का फैलाव कम हुआ है। हुकाम के मुताबिक आठ सौ से बारह सौ केसेस सामने आ सकते हैं। हुकाम का कहना है, हम अभी केसेस में इजाफा देख रहे हैं, ताहम सूरत हाल तशवीशनाक नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि मुश्किलात ख़त्म हो चुकी हैं। महकमा सेहत की जानिब से बात का भी खदशा जाहिर किया गया कि इस बीमारी में अचानक बहुत तेज़ी से इजाफा हो सकता है। सूबे में रिपोर्ट होने वाले नौ सौ चौंतीस केसेस में से चार सौ बीस टोरंटो में रिपोर्ट हुए, जो अब तक की एक ही दिन में नए केसेस की सबसे ज़्यादा तादाद है। इससे कबल उनतीस सितंबर को तीन सौ तीस केसेस रिपोर्ट हुए थे। गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान पील रीजन में एक सौ उनहत्तर, यार्क में पचानवे और ऑटोवा में अट्ठावन केसेस रिपोर्ट हुए।
ओटावा और पील रीजन को कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस की वजह से 10 अक्टूबर से सूबे में स्टेज टू के तहत पाबंदियाँ आयद की गई हैं। पाबंदियों के बायस जिम्स को बंद कर दिया गया और रेस्टोरेंट्स और बारों पर इंडोर डाइनिंग पर भी पाबंदी आयद कर दी गई थी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
टोरंटो के मेयर जॉन टॉडी ने कहा है कि शहर का पब्लिक हेल्थ यूनिट जिम्स को बाहिफाजत दोबारा खोलने का मंसूबा तैयार कर रहा है। जब इस सूबे को दोबारा काम करने की इजाज़त दी जाएगी तो ये सहूलियात सर्दियों के महीनों में तेज़ी से अहम हो जाएंगी। मेयर जॉन टॉडी ने कहा कि उन्होंने सात नवंबर से शहर को दोबारा खोलने की हिकमत अमली के हिस्से के तौर पर इस मंसूबे की दरख्वास्त की है, जिसमें सख्त पाबंदियों को कम करने के हवाले से गौर किया जाएगा। उनका कहना था कि अच्छी सेहत आमा की पॉलिसी सिर्फ नोवल कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने से कहीं ज्यादा है। जॉन टॉरी ने कहा, ये शहरियों की जिस्मानी और ज़हनी सेहत और उनकी मुआशी हालत से मुतालिक है। ये वो सब कुछ है जिसकी वजह से लोग मजमूई तौर पर हमारे शहर में सेहतमंद रहते हैं और वर्जिश इसके लिए नहायत अहम है। वाज़ेह है कि टोरंटो, ऑटोवा और पील रीजन को कोविड नाइन्टीन के बढ़ते हुए केसेस की वजह से दस अक्टूबर से सूबे में स्टेज टू के तहत पाबंदियाँ आयद की गई हैं। पाबंदियों के बायस जिम्स को बंद कर दिया गया और रेस्टोरेंट और बारों पर इंडोर डाइनिंग पर भी पाबंदी आयद कर दी गई थी।
गुज़िश्ता माह होने वाली समात में मैंग के वकला ने कहा कि उन्हें यकीन है कि ये साबित करने के लिए कि अमेरिका ने उनके मौकिल के ख़िलाफ़ धोखाधड़ी से काम लिया है और उनके पास काफ़ी मजबूत सबूत मौजूद हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
चीनी टेक कंपनी की सीएफओ मेंग वानजू ने बड़ी कामयाबी हासिल कर ली। अदालत की जानिब से वकला को इस बहस की इजाज़त दी गई है कि अमरीका ने मेंग के केस में कनाडा को धोखा देने की कोशिश की। हुआवे एग्जीक्यूटिव की हवालगी केसेस की निगरानी करने वाले जज ने नए शवाहिद की इजाज़त देने पर भी इत्तेफाक किया है। गुज़िश्ता माह होने वाली समाअत में चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के वकला ने कहा कि उन्हें यकीन है कि ये साबित करने के लिए कि अमरीका अपने मौक्किल के खिलाफ धोखाधड़ी के इल्ज़ामात को कमज़ोर करने वाले केस के अहम हिस्सों को खारिज कर दिया था और उनके पास काफ़ी मजबूत सबूत मौजूद हैं। हुआवे की सीएफओ मेंग वानजू को Canadian हुक्काम ने नवंबर के आखिर में ब्रिटिश कोलंबिया के शहर वैनकोवर के एयरपोर्ट से अमरीकी हुकूमत की दरख्वास्त पर गिरफ्तार किया था। Canadian हुक्काम ने सात रोज बाद मेंग की गिरफ्तारी को जाहिर किया था। अदालत में पहली समाअत के दौरान बताया गया था कि मेंग वानजू ने ईरान पर आयद अमरीकी पाबंदियों की खिलाफ वर्जी की और उन्होंने 2009 से 2014 के दरमियान एक फर्जी कंपनी बनाकर ईरान के साथ मामला तय किए। मेंग की गिरफ्तारी के बाद अमरीका और चीन के दरमियान पहले से कशीदा तिजारती ताल्लुकात में मजीद कशीदगी पैदा हो गई थी।
क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है, जहां कोरोना केसेस की तादाद एक लाख से तजावुज़ कर गई है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद एक लाख तीन हज़ार आठ सौ चवालीस हो गई है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है, जिसमें मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद दो लाख अट्ठाईस हजार पाँच सौ बयालीस हो गई। कनाडा भर में कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद दस हजार चौहत्तर हो गई है। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ, जहाँ कोरोना केसेस की तादाद एक लाख से तजावुज़ कर गई है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद में एक लाख तीन हजार आठ सौ चवालीस हो गई, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद छह हजार दो सौ चौदह तक पहुंच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद तिहत्तर हजार आठ सौ उन्नीस तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद तीन हजार एक सौ अट्ठारह है। अल्बर्टा में सत्ताईस हजार बयालीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि तीन सौ अट्ठारह अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में चौदह हजार एक सौ नौ अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद दो सौ बासठ है।
अक़वाम मुत्तहिदा के इत्तेहाद बराए तहज़ीब के नुमाइंदा आला ने गुस्ताखाना खाकों के मामले पर बढ़ती हुई कशीदगी और बेचैनी पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि दुनिया में अमन और भाईचारे की फ़ज़ा पैदा करने के लिए मज़ाहिब का बाहमी एहतराम बहुत ज़रूरी है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
अक़वाम मुत्तहिदा के इत्तेहाद बराए तहज़ीब के नुमाइंदे ने गुस्ताखाना खाकों के मामले पर बढ़ती हुई कशीदगी और बेचैनी पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। गैर मुल्की खबर रसां इदारे के मुताबिक उन्होंने कहा कि दुनिया में अमन और भाईचारे की फ़िज़ा पैदा करने के लिए मज़ाहिब का बाहमी एहतराम बहुत ज़रूरी है। मज़ाहिब और मुक़द्दस शख्सियात की तौहीन से सोसाइटी में मुनाफ़रत और शिद्दत पसंदी को बढ़ावा मिलता है।
उनका कहना था कि आज़ादी इजहार का इस्तेमाल इस अंदाज में होना चाहिए जिसमें मज़ाहिब, उनकी तालीमात और उसूलों का एहतराम भी मलहूज़ रखा गया हो। वाज़ेह रहे कि फ्रांस में इस्लाम और मुसलमानों के हवाले से मुसलसल नफरत अंगेज़ बयानात और इकदामात सामने आ रहे हैं। गुज़िश्ता माह रुसवाई ज़माना अखबार शार्ली हेब्डो की जानिब से एक मरतबा फिर तौहीन आमेज़ खाकों की अशाअत, फ्रांस में उनकी तशहीर और फ्रांसीसी सदर की जानिब से इस्लाम मुखालिफ बयानात के बाद मुसलमानों में गम गुस्से की लहर दौड़ गई है और दुनिया भर में मुसलमान सरापा एहतजाज हैं।
एली लिली नामी कंपनी ने उस फार्मूले पर दवा तैयार की जो ट्रंप को कोरोना इलाज के दौरान दी गई थी, जिसके इस्तेमाल से अमरीकी सदर वायरस से सेहतियाब होने में कामयाब भी हुए थे। वाज़ेह किया गया है कि अगर दवा कारगर साबित हुई तो अमरीकी हुकूमत कंपनी को रकम अदा करके तयशुदा खुराकें ख़रीद लेगी। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
अमरीकी हुकूमत ने ट्रंप के इलाज के लिए इस्तेमाल होने वाली दवा के हुसूल के लिए अहम मुआहिदा कर लिया। बैनुल अक़वामी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एली लिली नामी कंपनी ने इस फार्मूले पर दवा तैयार की जो ट्रंप को कोरोना इलाज के दौरान दी गई थी, जिसके इस्तेमाल से अमरीकी सदर वायरस से सेहतियाब होने में कामयाब भी हुए थे। रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी दो अद्वियात के मुरक्कब से ऐसी दवा तैयार कर चुकी है जो मुतासरा अफराद के एंटीबॉडीज़ को मुतहरिक करेगी। इससे कबल अमरीका की ही कंपनी इस फार्मूले पर दवा बना चुकी है। अमरीकी हुकूमत ने एली लिली के साथ 109 बिलियन डॉलर का मशरूत मुआहिदा किया, जिसके तहत कंपनी दवा की 10 लाख खुराकें तैयार करेगी और फिर आवाम को ये मुफ्त फराहम की जाएंगी। रिपोर्ट के मुताबिक मुआहिदे में वाज़ेह किया गया है कि अगर दवा कारगर साबित हुई तो अमरीकी हुकूमत कंपनी को रकम अदा करके तयशुदा खुराकें खरीद लेगी। दूसरी जानिब कंपनी ने तस्दीक करते हुए कहा कि इब्तदाई मरहले में तीन लाख खुराकों की फराहमी की जाएगी और फिर मरीजों पर इसके असर को देखा जाएगा। बाद अज़ां महकमा सेहत की जानिब से इस दवा के इस्तेमाल की बाकायदा मंजूरी दी जाएगी। अमरीकी महकमा सेहत के एक बयान में कहा गया है कि हुकूमत के पास आठ सौ बारह अशारिया पाँच मिलियन डॉलर में छह लाख पचास हजार इजाफी खुराकें खरीदने का इख्तियार है। मुआहिदे के मुताबिक दवा की फी खुराक एक हजार दो सौ पचास डॉलर की होगी, मगर हुकूमत आवाम को ये बिल्कुल मुफ्त फराहम करेगी।
कोरोना वायरस के दुनिया भर में एक करोड़ ग्यारह लाख सत्तर हज़ार दो सौ उनासी मरीज़ अस्पतालों, करंतना मराकज़ में ज़ेर इलाज और घरों में आइसोलेशन में हैं, जिनमें से बयासी हज़ार दो सौ सत्तर की हालत तशवीशनाक है, जबकि तीन करोड़ तीस लाख तीन हज़ार छः सौ चौरानवे कोरोना मरीज़ सेहतियाब हो चुके हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं। इसके मरीजों और अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासिरा अफराद की तादाद चार करोड़ तिरपन लाख साठ हजार पाँच सौ बयासी तक जा पहुंची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें ग्यारह लाख छियासी हजार छह सौ नौ हो गई। कोरोना वायरस के दुनिया भर में एक करोड़ ग्यारह लाख सत्तर हजार दो सौ उनासी मरीज अस्पतालों, करंतना मराकिज में जेर इलाज और घरों में आइसोलेशन में हैं, जिनमें से बयासी हज़ार दो सौ सत्तर की हालत तशवीशनाक है, जबकि तीन करोड़ तीस लाख तीन हज़ार छह सौ चौरानवे कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक दो लाख चौंतीस हज़ार एक सौ सतहत्तर अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद बानवे लाख बारह हज़ार सात सौ सड़सठ हो चुकी है। कोरोना वायरस के अमरीका में उनतीस लाख पचानवे हज़ार दो सौ पैंतालीस मरीज अस्पतालों, क्वारंटीना मराकिज़ में ज़ेर इलाज और घरों में आइसोलेशन में हैं, जिनमें से सोलह हज़ार नौ सौ पचास की हालत तशवीशनाक है, जबकि उनसठ लाख तिरासी हज़ार तीन सौ पैंतालीस कोरोना मरीज अब तक शिफायाब हो चुके हैं। भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेजी से इजाफे के साथ इस फहरिस्त में दूसरे नंबर पर है, जहां कोरोना से एक लाख इक्कीस हज़ार एक सौ इकतीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासिरा मरीजों की तादाद अस्सी लाख अट्ठासी हज़ार आठ सौ इक्यावन हो गई। कोरोना मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राज़ील तीसरे नंबर पर है, जहां ये वायरस एक लाख उनसठ हज़ार तैंतीस जिंदगियां निगल चुका है, जबकि कोरोना मरीजों की तादाद चौवन लाख छियानवे हज़ार चार सौ दो तक जा पहुंची है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात सत्ताईस हज़ार तीन सौ एक हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद पंद्रह लाख इक्यासी हज़ार छह सौ तिरानवे हो चुकी है। फ्रांस में कोरोना वायरस की वबा से मजमूई अमवात छत्तीस हज़ार बीस हो चुकी हैं, जहाँ इस वायरस के अब तक कुल केसेस बारह लाख बयासी हज़ार सात सौ उनहत्तर रिपोर्ट हुए हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में चौबीसवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात पाँच हज़ार तीन सौ तिरसठ रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में इसके मरीजों की तादाद तीन लाख छियालीस हज़ार चार सौ बयासी तक जा पहुंची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.